हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों railway ALP loco pilot technician वाले बच्चे हो या ग्रुप डी वाले, अगर बहुत सारे ऐसे मुझे कमेंट आ रहे हैं कि सर बहुत ही होप बहुत ही खराब हो गया है, क्वेश्चन जो मैंने आप अप्लाई किया था, जो मैंने एलपी में किया था या ग्रुप डी में जो भी मैं अटेम्प्ट करके आया हूँ, तो मेरा सिलेक्शन हुआ कि नहीं। कोई कहता है मेरा पचास क्वेश्चन सही है पचहत्तर में से, कोई कहता है चालीस पचहत्तर में से, कोई कह रहा है ग्रुप डी में हमारा साठ क्वेश्चन पचास क्वेश्चन सही है। तो मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं, चाहे एलपी का बच्चा हो या ग्रुप डी का हो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, यहां पर मैंने जो लिखा है चालीस प्रतिशत जो है पार करो और सबकी लगेगी नौकरी, क्यों लिखा है, क्या चीजें मैं आपको समझाना चाहता हूं इस वीडियो में आप देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस तरह से कभी आपने सोचा है? देखिए दोस्तों, यहां पर लगभग 50 लाख 48 लाख की जो बच्चे हैं वो ALP में जिन्होंने भरा है, ठीक है, फॉर्म, और अब मतलब कि एग्जाम इन्होंने दिया है 48 लाख 47 लाख के करीब, लगभग 50 लाख के करीब मान लेते हैं, ठीक है। तो इसमें से आपके कुछ और कुछ जो बच्चे होंगे, ये लोग बहुत ही सोच रहे हैं कि कैसे होगा। तो इसमें आप जानते हैं पंद्रह गुना बुलाया जाएगा सेकंड जो आपका एग्जाम होगा, टीयर टू जो होगा, ठीक है। तो आप समझ जाइए कि कितना यहाँ पर लगभग जो है दस लाख के करीब आप पहुंच जाएंगे, दस लाख के करीब जो है ALP वालों को बुलाया जाएगा। अब देखिए दोस्तों, जो यही बच्चे होंगे जो ग्रुप डी में भी भरे होंगे, ठीक है, तो जो ALP में आप जानते हैं कि अब बासठ हजार कुछ करके हो गया है, लगभग तिरसठ हजार बासठ हजार के करीब जो हो गया है भर्ती, सॉरी चौंसठ हजार के करीब हो गया है, ठीक है, चौंसठ हजार करीब जो है एलपी में, मैं गलत नहीं हूं तो एलपी में हो गया है, और तिरसठ चौंसठ तिरसठ हजार के करीब ग्रुप डी में है, ठीक है। तो अगर आप ऐसे ऐसे देखें तो लगभग एक लाख तीस हजार के करीब जो है आपकी वैकेंसी है, ठीक है। तो अगर आप ऐसे सोचें एक लाख तीस हजार के करीब जो आपकी वैकेंसी है टोटल, और यहाँ पर वही बच्चे सेलेक्ट होंगे जो अच्छे से पढ़ाई करेंगे, तो एलपी के ही कुछ बच्चे होंगे जो ग्रुप डी में भी भरे होंगे और यहाँ पर सीट भी लेंगे, दोनों में सीट लेंगे, अगर अच्छे से पढ़ाई किया होगा तो दोनों में ये सीट ले जाएंगे। और लास्ट में वो जो वेटिंग में जो बच्चे रखे जा रहे हैं पचास प्रतिशत जो आप जान रहे होंगे, न्यूज़ में भी निकला था और आपको ऑफिशियल साइट पे भी आपको मिल जाएगा, पचास प्रतिशत इस बार वेटिंग लिस्ट होगी। तो जितना भी मतलब तिरसठ हज़ार जो है इसमें आपका साठ पंद्रह पन तीस हो गया, तीस और इकतीस बत्तीस हज़ार के करीब जो है, बत्तीस हज़ार के करीब या इकतीस हज़ार के करीब जो है वेटिंग में रखे जाएंगे, ग्रुप डी के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब जो बच्चे वेटिंग में मतलब ये छोड़ेंगे ग्रुप डी वाला, मान लीजिए दोनों में सिलेक्शन ले लिया, लगभग पचास प्रतिशत तो ऐसे बच्चे होंगे ही, चालीस से पचास परसेंट जो बच्चे होंगे वो यहाँ पे एलपी और ग्रुप डी दोनों क्वालिफाई करेंगे। तो इसमें जो बच्चे आपके छोड़ेंगे ग्रुप डी को, तो जो वेटिंग लिस्ट वाले होंगे पचास पचास प्रतिशत लगभग जो बत्तीस हजार के करीब, उनको मौका मिल जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर जो है आपको सिर्फ क्वालिफाई, अगर ALP की बात करें तो इतना सीट है कि क्वालिफाई जो अधिकतर जो बच्चे कर जाएंगे वहीं यहाँ पर सिलेक्शन ले लेंगे। क्वालिफाइंग जो है आप जानते हैं जनरल के चालीस प्रतिशत है और 25-30% जो ओबीसी एस सी एस टी के लिए है। तो बहुत ही आसानी से आप जॉब ले लेंगे एलपी की बात करें तो, ठीक है। और ग्रुप डी की बात करें तो थोड़ा मोड़ा आपका अधिक जा सकता है, 50% मान लीजिए, इसके प्लस में ही आपका जो है सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो ग्रुप डी के लिए ये है कि ग्रुप डी में थोड़ा ज़्यादा बच्चे हैं, लगभग जो है दो लाख सॉरी दो करोड़ के करीब है, तो दो करोड़ टोटल नहीं है, दो करोड़ के करीब है। तो यहाँ पर देखिए बच्चे जो आप जो आपका वेटिंग में जो होंगे उनको मौका मिलेगा, क्योंकि एलपी में ही बहुत सारे बच्चे होंगे जो ग्रुप डी और एलपी दोनों क्वालिफाई करेंगे, और लास्ट में ये कोई ग्रुप सी में जाना चाहेगा या पटरी वाले में जाना चाहेगा, ठीक है। ग्रुप डी वाले में तो वो जाना नहीं चाहेगा, तो लोको पायलट ही बनना पसंद करेगा। तो 50% या 40% के लगभग जो बच्चे होंगे जो कि कॉमन होंगे, आप ध्यान रखिएगा, अधिकतर ही बच्चे 50% से भी ज़्यादा होंगे। कमेंट बॉक्स में आप लोग अपने सुझाव दीजिएगा, लेकिन जैसा मैं आपको बता रहा हूं यहां पर बस आपको क्या करना है, अच्छे से जिन लोगों का अभी एग्जाम बाकी है या जिन लोगों ने एग्जाम दे दिया है, जिनका 50-60 क्वेश्चन आ रहा है 100 में, ग्रुप डी की मैं बात कर रहा हूं, तो घबराए नहीं, जो है सिलेक्शन मानते हैं कि जोन के हिसाब से होगा, लेकिन आप सेलेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो होप ना खोइए, एलपी वाले छोड़ेंगे, लास्ट में वेटिंग लिस्ट में भी आप रहेंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। बस आपको जॉब लेने से मतलब है ना, तो ग्रुप डी में आपकी जॉब हो जाएगी। ऐसे अगर आप सोचेंगे तो आप थोड़ा मोटिवेट रहेंगे और रनिंग भी कीजिए, जो आपकी फिजिकल है आप जानते हैं एक किलोमीटर जो है आपको क्वालिफाई करना है, गर्ल्स को भी और बॉयज़ को भी। गर्ल्स के लिए थोड़ा समय है और 35 केजी का आपको वजन लेके चलना है, ग्रुप डी वालों के लिए कह रहा हूँ। तो इस सब का भी तैयारी आप करते रहिए, होप ना खोइए, आप सभी लोगों का सिलेक्शन होगा, सबको नौकरी मिलेगी। एलपी वालों को तो मैं बता रहा हूँ जितना क्वालिफाइंग है उसके लिए अगर आप टीयर वन की बात करें, टी वन की बात करें तो इसी में हो जाएगा, ठीक है, बहुत ही आसानी से। और ग्रुप डी वाले जो सोच रहे हैं, एलपी वाले, मैं पक्का बोल रहा हूँ कि एलपी में 50% से ज़्यादा या 50% के आसपास 40 भी हो सकता है। ये बच्चे जो होंगे दोनों में क्वालिफाई करेंगे और वो बच्चे छोड़ेंगे और वेटिंग वालों का यहाँ पे लाइन लग जाएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारे वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो के बारे में आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट करके हमें जरूर जरूर बताएं। अब बहुत सारे बच्चे मुझे नेगेटिव भी कमेंट करेंगे, लेकिन देखिए मेरा क्या काम है, होप देना आपको, एक सुझाव देना, अच्छा चीज़ आपको सिखाना। ये नहीं बोलूँगा कि आप फेल हो जाएंगे, ऐसे हो जाएंगे। अगर मैं ये ये सब बोलने लगूंगा तो कोई पढ़ना ही छोड़ देगा, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारा वीडियो आपको पसंद है, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। और अगर आपने Dekho Sikho Study को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।